हेलो एवरीवन, केमन आचो, welcome, नमस्ते, आदाम, सत श्री अकाल and welcome back to your own channel. जी हाँ, आज है हमारी वीडियो नंबर टू और वीडियो नंबर टू में हम पढ़ने वाले हैं Business, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट के बीच में डिफरेंस। बहुत इंपॉर्टेंट है ये वीडियो क्योंकि ये क्वेश्चन हमेशा आपके स्कूल एग्जाम्स में पूछा जाता है। लेकिन उससे पहले क्या है अपना स्लोगन? अपना स्लोगन है स्टडी टुगेदर ग्रो टुगेदर। सब मिलके पढ़ेंगे, मिलके आगे बढ़ेंगे। ये है आपकी NCERT बुक का पेज नंबर 14, इन केस अगर आपको इसको मैचअप करके पढ़ना हो। ओके एंड, uh, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो मैं आप सबसे शेयर करना चाहता हूं वो ये है कि अगर आपको इन वीडियोस के मेरे जो NOTES चाहिए तो आपको स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं है। All you guys need to do is just go to the video description, download it from there. Okay, there is, uh, the file attached for you. Okay, so let us begin. So, uh, ये जो हमारे डिफरेंशिएशन है, अब हम कैसे पढ़ेंगे, इसमें फोर कॉलम्स हैं। Uh, देखना, फर्स्ट कॉलम में है बीओडी यानी बेसिस ऑफ डिस्टिंक्शन या डिफरेंशिएशन, सेकंड कॉलम में है Business, थर्ड कॉलम में है प्रोफेशन एंड फोर्थ कॉलम में है Employment. तो सबसे पहले समझ लेते हैं बेसिस ऑफ डिस्टिंक्शन क्या होता है। बेसिस मतलब आधार, यानी कि किस बेस पर हम इसे डिवाइड कर रहे हैं, किस बेस पर हम इसे कंपेयर कर रहे हैं। डिफरेंशिएशन का मतलब ही कंपैरिजन होता है। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। ठीक है, सो पहला बेसिस या पहला कंपैरिजन प्लेटफॉर्म है एस्टैब्लिशमेंट, यानी कि क्या कि कैसे ये चीजें स्टार्ट होती हैं, कैसे, अ, Business स्टार्ट होता है, कैसे प्रोफेशन स्टार्ट होता है, कैसे Employment स्टार्ट होता है। तो Business स्टार्ट होता है सबसे पहले कुछ नहीं, बिजनेसमैन के डिसीजन के साथ, एंटरप्रेन्योर के डिसीजन के साथ। If he wants to start the business then he can. अगर आज मेरा एक शॉप खोलने का मन है तो मैं जा सकता हूं और शॉप खोल सकता हूं। And second most important thing is कि उसे कोई लीगल फॉर्मेलिटीज की भी जरूरत नहीं होती है। मतलब क्या कि say for example if I want to open a shop, so I do not need to go and ask and take permission और seek permission from the government. मुझे गवर्नमेंट से पूछने की जरूरत नहीं है, मैं जाकर के अपना शॉप खुद खोल सकता हूं। ठीक है, then अगर बात प्रोफेशन की की जाए तो प्रोफेशन में सबसे पहले चाहिए मेंबरशिप। मेंबरशिप यानी कि जिस प्रोफेशनल बॉडी के साथ आप, अ, जुड़े हुए हो आपको उसकी मेंबरशिप चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर मान लो कोई स्टूडेंट है जो सीए करना चाहता है तो उसे कहां मेंबरशिप अप्लाई करनी पड़ेगी? आईसीएआई में।
The Institute of Chartered Accountant of India में। अगर कोई डॉक्टर है तो उसे कहाँ अप्लाई करना पड़ेगा? एमबीबीएस की मेंबरशिप के लिए। सिमिलरली कोई सी एस करना चाहता है तो ICSI, Institute of Company Secretariats of India में, ठीक है। एंड साथ ही साथ, अ, उनको ना सिर्फ ये मेंबरशिप चाहिए बल्कि उनको सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस भी चाहिए होता है। जैसे आपने सुना होगा, अगर आपकी कोई भैया या दीदी या नोन में कोई सीए या सीएस कर रहा है या डॉक्टरी, डॉक्टरेट कर रहा है तो उन्हें, अ, मेंबरशिप के साथ साथ पढ़ाई करने के साथ साथ उन्हें आर्टिकलशिप भी करनी पड़ती है। सीए एंड सीएस के लिए उसे आर्टिकलशिप कहते हैं और एमबीबीएस के लिए उसे ट्रेनिंग कहते हैं। उसमें क्या होता है कि उन्हें एक्चुअली सिखाया जाता है, उन्हें प्रैक्टिकली सिखाया जाता है कि ये काम कैसे होता है। तो प्रोफेशन में मेंबरशिप चाहिए एंड सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस चाहिए। एम्प्लॉयमेंट की बात की जाए तो अपॉइंटमेंट लेटर चाहिए। अपॉइंटमेंट लेटर का मतलब क्या हुआ कि जो एम्प्लॉयर होता है, देखो एक ऑर्गेनाइजेशन में दो टाइप के लोग होते हैं। पहला होता है कौन है? एम्प्लॉयर। एम्प्लॉयर कौन? जो बॉस है, जो जॉब देना चाहता है। दूसरा हुआ एम्प्लॉय, जो जॉब करना चाहता है, ठीक है। तो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में एक अग्रीमेंट भी साइन होता है कि वो उसका एम्प्लॉय है, वो उसका एम्प्लॉयर है, दोनों के बीच में कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। और एम्प्लॉयमेंट यानी कि आपकी जो जॉब है वो शुरू हो जाती है जब एम्प्लॉयर आपको अपॉइंटमेंट लेटर साइन करके दे देता है, ठीक है। तो इस तरीके से बिजनेस प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट एस्टैब्लिश होते हैं। Then second is nature of work, मतलब ये लोग काम क्या करते हैं, बिजनेस में क्या काम होता है, प्रोफेशन में क्या काम होता है, एम्प्लॉयमेंट में क्या काम होता है। तो बिजनेस में क्या काम होता है, कल ही तो पढ़ा था अपन ने बिजनेस की सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक क्या, procurement and production of goods and services. किसके लिए? सोसाइटी के लिए। तो एक बिजनेसमैन क्या करता है, गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करता है, ठीक है, ह्यूमन नीड्स एंड वांट्स को सेटिस्फाई करता है। प्रोफेशन में क्या होता है, ये जो प्रोफेशनल्स होते हैं यानी कि डॉक्टर हुए, सीए, सीएस हुए, ये लोग पर्सनलाइज सर्विस देते हैं और एक्सपर्टाइज्ड होते हैं ये अपने सर्विस में। से फॉर एग्जाम्पल अगर आ, किसी का सर दर्द है तो डॉक्टर उसे उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट देगा और उसको सॉल्यूशन मिल जाएगा उसका। किसी के पेट में दर्द है तो डॉक्टर उसको उसके अकॉर्डिंग देगा। ऐसा तो नहीं है कि पेट में दर्द जिसको हो रहा है उसको सर दर्द की दवा दे दी जाएगी। तो सबके लिए पर्सनलाइज्ड होता है ये, मतलब पर्सन टू पर्सन वरी करता है प्रोफेशन का काम या एक प्रोफेशनल का काम, ठीक है। और एम्प्लॉयमेंट में क्या होता है कि जो सर्विस कॉन्ट्रैक्ट होता है, देखो एक एम्प्लॉयर और एक एम्प्लॉय के बीच में एक सर्विस अग्रीमेंट या सर्विस कॉन्ट्रैक्ट होता है और उसमें एम्प्लॉय के लिए सारा काम लिखा जाता है कि उसे कैसे काम करना है, किस अकॉर्डिंग काम करना है, ठीक है। या फिर उस ऑर्गेनाइजेशन में जिसमें वो एम्प्लॉय काम कर रहा है वहां पे रूल्स ऑफ सर्विसेज होते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं और उसे उस अकॉर्डिंग उन रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करते हुए काम करना पड़ता है। एग्जाम्पल, अगर एक मैथ्स का टीचर अपॉइंट हुआ है स्कूल में तो वो कैसे काम करेगा, उसकी जब मर्जी होगी तब जाकर के चला जाएगा वो बच्चों को मैथ्स पढ़ाने, नहीं ना, वो टाइम टेबल के अकॉर्डिंग, एक फिक्स स्केड्यूल के अकॉर्डिंग काम करेगा ना।
आया समझ में? देन थर्ड बेसिस है क्वालिफिकेशन, यानी कि कितनी आपको क्वालिफिकेशन, कितनी आपको पढ़ाई लिखाई करने की जरूरत है। ठीक है, Business करने के लिए कोई क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है। जी हाँ, Business करने के लिए Business करना आना चाहिए, क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है। एग्जाम्पल, हो सकता है कि आपके पापा आपसे ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हो, ठीक है, लेकिन उनका Business बहुत सक्सेसफुल है। तो Business करने के लिए कोई क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं होती। प्रोफेशन में जब आप बात करते हो तो आपको एक्सट्रीम क्वालिफिकेशन की, एक्सपर्टाइज की और ट्रेनिंग की जरूरत होती है। से फॉर एग्जाम्पल, जब एक इंसान डॉक्टर बनता है तो वो कब डॉक्टर बनता है? जब उसके पास एमबीबीएस की डिग्री होती है। ऐसे ही वो डॉक्टर नहीं बन जाता है। सीए कब इंसान सीए बनता है? जब उसके पास आईसीएआई की डिग्री होती है, वेरीफाइड डिग्री होती है। लाइक एग्जाम्पल कि कोई सीए फाइनल में क्रैक नहीं कर पाया और वो फेल हो गया, तो वो तब भी आप उसे सीए नहीं कहोगे। सो प्रोफेशन में क्वालिफिकेशन के साथ साथ एक्सपर्टीज भी चाहिए एंड ट्रेनिंग भी चाहिए। ट्रेनिंग मतलब हो सकता है कोई सीए बन गया हो और उसने आर्टिकलशिप नहीं की हो, तब भी वो अपने प्रोफेशन को कंडक्ट नहीं कर पाएगा बिकॉज उसमें ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, एम्प्लॉयमेंट की बात की जाए तो जैसा एम्प्लॉयर चाहता है क्वालिफिकेशन, वो उस टाइप के एम्प्लॉय को ढूंढता है और उसकी ट्रेनिंग भी उसी अकॉर्डिंग की जाती है। ठीक है, से फॉर एग्जांपल स्कूल में नया मैथ्स का टीचर अपॉइंट हुआ है, ठीक है, अब वो खुद जो बंदा या बंदी अपॉइंट हुआ है वो खुद ना फ्रेशर है, उसे उसे, उसे कोई एक्सपीरियंस नहीं है। तो एम्प्लॉयर उसे क्या कह सकता है, यानी कि स्कूल का प्रिंसिपल या डायरेक्टर उसे क्या कह सकते हैं कि आ, तुम जाकर के किसी क्लास के पीछे बैठ जाओ और देखो कि कैसे पढ़ाया जाता है, या फिर हो सकता है उसे ये भी कहा जा सकता है, उसे डेमो क्लासेस दी जा सकती है, उसे उसकी ट्रेनिंग एम्प्लॉयर के अकॉर्डिंग होती है। ठीक है, क्वालिफिकेशन तो पहले ही एम्प्लॉयर के अकॉर्डिंग है, एम्प्लॉयर को जिस क्वालिफिकेशन का पर्सन चाहिए वो उसी पर्सन को हायर करता है, ट्रेनिंग भी एम्प्लॉयर के अकॉर्डिंग, उसके जॉब के अकॉर्डिंग या नेचर ऑफ जॉब के अकॉर्डिंग होती है। देन नेक्स्ट इज रिवॉर्ड, यानी कि इतनी जो मेहनत कर रहे हैं ये लोग उसका इनको इनाम क्या मिलता है ना, what is the consequence, what is the return, return में क्या मिलता है। तो Business में क्या मिलता है, प्रॉफिट मिलता है, बहुत सारा पैसा मिलता है Business में, है ना। प्रोफेशन में क्या मिलता है, प्रोफेशनल फीस मिलती है, है ना। जैसे आप किसी डॉक्टर के पास चेकअप करवाने गए तो आप उसे ये नहीं कह रहे कि लो आपका प्रॉफिट रख लो, आपने मेरा इलाज किया, नहीं, आप क्या दे रहे हो उसे, प्रोफेशनल फी दे रहे हो। एम्प्लॉयमेंट में क्या होता है, ये सबसे ज्यादा सेफ जोन होता है। यहाँ पर जो एम्प्लॉय होता है, जो काम कर रहा होता है, उसे सैलरी मिलती है या फिर वेजेस मिलते हैं। अब डिफरेंस क्या है सैलरी और वेजेस में? वेजेस जो होते हैं वो non skilled and non technified job के लिए मिलते हैं, सैलरी टेक्निकल स्टाफ को मिलती है। ठीक है, देन नेक्स्ट बेसिस क्या है, कैपिटल। आप सब क्योंकि नए हो अभी इस कॉमर्स वर्ल्ड में, आपको नहीं पता होगा, you might not be aware of this word capital, this terminology.
Capital means the amount invested by the investor, यानी कि आप अपने काम में, अपने Business में जो पैसा लगाते हो उसे कैपिटल कहते हैं। तो Business में कैपिटल कोई फिक्स नहीं है। अगर आपको बड़ा Business करना है, एग्जाम्पल मुझे कोई मॉल खोलना है, ठीक है, तो मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए, और वही मुझे एक छोटी मोटी शॉप खोलनी है तो मुझे लिमिटेड पैसा चाहिए। So as per size of the Business, ठीक है। प्रोफेशन में लिमिटेड कैपिटल है, यानी कि एक डॉक्टर है, उसके पास ऑलरेडी डॉक्टरेट की डिग्री है, एमबीबीएस की डिग्री है, सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस है, तो उसे बस उसके क्लिनिक खोलने जितना पैसा लगेगा और बाकी सब काम सेट है। Then Employment को, जो एक एम्प्लॉय होता है उसे कोई जरूरत नहीं होती है कोई भी कैपिटल इन्वेस्ट करने की। आ, वो जाता है, अपना काम करता है, उसे सैलरी मिलती है। लाइक स्कूल में अगर कोई टीचर आ रहा है तो वो स्कूल वालों को कोई पैसा नहीं दे रहा है पहले, इनफैक्ट वो काम करेगा एंड then उसे monthly, quarterly, semi annually, bi annually या एनुअली उसे सैलरी मिल जाएगी। सो यहाँ पे कोई कैपिटल इन्वेस्टमेंट नहीं होता है। देन नेक्स्ट इज रिस्क, सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट है ना। कल अपन ने पढ़ा था Business की एक बहुत बड़ी characteristic, that risk is an integral part of Business, बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है और कोई भी बिजनेसमैन दुनिया का रिस्क को इग्नोर नहीं कर सकता, वो सिर्फ उसे कम कर सकता है, ठीक है, डिग्री ऑफ रिस्क कम कर सकता है सही तरीके से काम करके। तो Business की बात की जाए तो यहाँ बहुत हाई रिस्क है, इनफैक्ट एक्सट्रीमली हाई रिस्क है। जैसे कुछ एग्जांपल्स मैंने आपको दिए थे कल, change in taste, change in fashion and preference of the customer, market need and demand, change in political environment, है ना। जाओ मेरा फर्स्ट वीडियो देखो, आपको समझ में आ जाएगा, है ना, कि रिस्क के क्या-क्या फैक्टर्स होते हैं। देन प्रोफेशन की बात की जाए तो यहाँ मॉडरेट रिस्क है, ठीक है, ज्यादा रिस्क नहीं है, इनफैक्ट इतनी भी रिस्क नहीं है जितनी Business में है, ठीक ठाक रिस्क है, इतनी भी ज्यादा नहीं है। Employment में मैंने आपको कहा था ना कि सबसे सेफ जोन है ये, इसमें कोई रिस्क नहीं है। एग्जाम्पल के लिए बहुत अच्छा एग्जाम्पल है मेरे पास, अभी क्वारंटीन चल रहा है, ठीक है, तो जो एम्प्लॉइज हैं वो घर बैठे हैं और उनके पास सैलरी आएगी क्योंकि ये गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन है। लॉस यहां पर किसको हो रहा है? जो एम्प्लॉयर है, जो Business कर रहा है। तो Employment के मामले में कोई रिस्क नहीं है, सबसे सेफ जोन होता है ये। बट हाँ, एक चीज हमेशा ध्यान रखना, जितनी ज्यादा रिस्क होती है उतने ज्यादा रिटर्न्स आने के चांसेस होते हैं, प्रॉफिट्स आने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। Then transfer of interest, transfer of interest का मतलब क्या हुआ कि क्या आप uh, अपना इंटरेस्ट ट्रांसफर कर सकते हो, अपना इंटरेस्ट बदल सकते हो। समझना इसको, Business में ये पॉसिबल है। कैसे हो सकता है कि आ, मेरी मोबाइल शॉप हो, मैं बोर हो गया हूँ मोबाइल शॉप को चलाते चलाते, अब मैं एक लाइब्रेरी खोलना चाहता हूँ, तो हो सकता है मैं मेरी मोबाइल शॉप किसी और को बेच दूं और उन पैसों से लाइब्रेरी चला लूं। ये तो पॉसिबल है ना, है ना।
बट अगर बात प्रोफेशन की की जाए तो पॉसिबल नहीं है। क्या एक डॉक्टर कहे यार बोर हो गए डॉक्टरी डॉक्टरी खेलते खेलते, चलो अपनी है ना डॉक्टर की डिग्री किसी जिम ट्रेनर को दे देते हैं, उसकी डिग्री अपन ले लेते हैं, एक्सचेंज कर लेते हैं, डॉक्टर बन जाएगा जिम ट्रेनर, जिम ट्रेनर बन जाएगा डॉक्टर। क्या ये पॉसिबल है? इम्पॉसिबल है। ठीक है, अब एम्प्लॉयमेंट में भी ये पॉसिबल नहीं है। हो सकता है कि आप ऑफिस में काम कर रहे हो, आपका मन नहीं है काम करने का आज, है ना, तो आप बोलो कि है ना आज मैं नहीं जा रहा, मेरी दीदी चली जाएगी मेरी जगह काम करने, <laughs> तो पॉसिबल नहीं है ना। एग्जाम्पल, मैथ्स टीचर का स्कूल में आने का मन नहीं है, तो क्या मैथ्स टीचर की हस्बैंड या वाइफ आ सकती है क्या स्कूल में आपको पढ़ाने? इम्पॉसिबल। सो यहाँ पे पॉसिबिलिटीज नहीं होती है ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट की। देन बात की जाए कोड ऑफ कंडक्ट की, यानी कि रूल्स एंड रेगुलेशंस। हाँ, कुछ समझ में आ रहा है कोड ऑफ कंडक्ट? हाँ, ये वही है जो आप लोग फॉलो नहीं करते। कोड ऑफ कंडक्ट Business में कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होते हैं, कोई लीगल फॉर्मेलिटीज नहीं होती हैं। ठीक है, अगर आपका Business है तो आपकी जब मन चाहे तब आप अपनी शॉप ओपन करो, जब मन चाहे तब आप अपनी शॉप को क्लोज कर दो, आपको कोई रोकेगा टोकेगा नहीं। प्रोफेशन में प्रोफेशनल कोड ऑफ कंडक्ट होता है। लाइक अगर कोई डॉक्टर है तो उसे एमबीबीएस की डिग्री के अंदर जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है उसे फॉलो करना पड़ता है। ठीक है, कोई सीए है तो उसे आईसीएआई में कंपनी लॉ में जितने भी सेक्शंस प्रोवाइडेड है उन सेक्शंस को फॉलो करना पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पे स्ट्रिक्ट कोड ऑफ कंडक्ट होता है। Employment की बात की जाए तो यहाँ पर जो एम्प्लॉय होता है वो एम्प्लॉयर को फॉलो करता है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन में जो रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे हैं उसको फॉलो करता है। जैसे मैंने आपको बताया एक मैथ्स टीचर है तो वो क्या कर रहा है, वो अपने मन मुताबिक क्लास नहीं ले रहा है ना, वो टाइम टेबल को देखता है, उस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग उसको फॉलो करता है। ठीक है, देन लास्ट है आपका एग्जाम्पल। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बोलूं तो Business का हो सकता है शॉप, फैक्ट्री, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। प्रोफेशन में सीए, कोई एडवोकेट जो एलएलबी करके आया हो, कोई डॉक्टर जो एमबीबीएस करके आया हो। ठीक है, Employment का मतलब क्या हुआ, बैंक्स में काम करने वाले लोग या फिर है ना गवर्नमेंट जॉब्स में जो लोग काम करते हैं। ठीक है, आगे आपको समझ में businessprofessionandemployment में डिफरेंस। ठीक है, तो लाइक करो पसंद आया है तो, सब्सक्राइब करो मेरे से जुड़े रहने के लिए। हर दिन मैं एक वीडियो अपलोड कर रहा हूं, series by series, page by page. Okay, सबको बताओ, सबको शेयर करो, कोई मिस ना हो जाए। ठीक है, स्टडी टुगेदर, ग्रो टुगेदर। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye. And comment section में जाओ, जाके कमेंट करो कुछ नहीं समझ में आया हो तो, एंड वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर के इस नोट को डाउनलोड कर लो। ओके, टाटा।